शरीर को फिट रखने के लिए सभी लोग रोज सिर्फ 30 मिनिट पैदल चलने की सलाह देते हैं नियमित मौनिंग वॉक करना आपके शरीर को स्वस्थे रखने का सबसे आसान तरीका है क्योंकि सुबह की सेर करना व्यायाम या जिम आधी जैसी क्रिया आधी से आसान है नियमित रूप से टहलने के फाइदे आपके शारीरिक स्वस्थे के साथ ही मस्तिश्क स्वस्थे के लिए अच्छा होता है हर रोज टहलने के फाइदे आप एहरिदे स्वस्थे चयापचे और मोटापे को दूर करने के लिए होते हैं हर उम्र के महिला और पुरुशों को नियमित रूप से टहलना चाहिए। तेज रखतार से पैदल चलना आपके फिटनेस तर और स्वास्थे को बढ़ा सकता है। आज इस लेक में आप रोज सिर्फ 30 मिनिट चलने के फायदे संबंधी जानकारी प्राप्त करेंगे। नियमित मौनिंग वॉक मानसिक स्वास्थे को बढ़ाए। रोजाना नियमित रूप से टहलना आपके शरीर की मानस्पेशियों को मजबूत करता है। लेकिन सुबह के समय कम से कम 30 मिनिट पैदल चलने के लाव आपके मानसिक स्वास्थे के लिए भी होते हैं। क्योंकि सुबह की ताजी और स्वच हवा में शुद्ध ऑक्सीजन की उच्च मात्रा होती है। इसके अलावा सुबह की सेर के बाद अक्सर लोगों को सुख़द और अधिक उर्जा का अनुभव होता है। यदि आप तनाव और अफसाद जैसी समस्याओं के प्रभाव से निकलना चाहते हैं तो सुबह के समय हर रोज टहलना प्रारंब कर दें। न्यमित रूप से टहलना वजन कम करें। जो लोग अपना वजन कम करना चाहते हैं उन्हें कम से कम हर रोज दो मील पैदल चलना चाहिए ऐसे लोगों के लिए एक घंटा तहलना भी एक अच्छा ब्यायाम है सुबह खाली पैट तहलने के फाइदे उनके शरीर में मौझूद अतिरिक फैट के स्तर को कम करने में होते हैं हावर्ड मेडिकल स्कूल के शोद करताओं के अनुसार तेज रफ्तार से आधा घंटा तहलना मोटापे के लक्षनों को कम कर सकता है 30 मिनिट पैदल चलना इम्म्यूनिटी बढ़ाए बार बार होने वाले सर्दी और जुकॉम जैसी सामान्य बीमारियों से बचने का तरीका नियमित मौनिंग वॉक हो सकता है अध्यनों से पता चलता है कि नियमित रूप से तहलना हमारे शरीर की रोग प्रतिरोध क्षमता को बढ़ाता है तेज गती से तहलने पर शरीर में रक्त परिसंचरंग को बढ़ावा मिलता है साथ ही शारीरिक गतिविद तेज होने के कारण सफेद रक्त कोशिकाओं के उत्तपादन में भी व्रिध्धी होती है इस तरह से सफेद रक्ट कोशिकाएं हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाने वाले फ्री रेडिकल्स से लड़ने में मदद करती है हर रोज दो मील पैदल चलना कैंसर से बचाए तेज गती से तहलना कुछ विशेश प्रकार के कैंसरों के लक्षनों को कम कर सकता है American Society for Clinical Oncology द्वारा किये अध्यनों से पुष्टी होती है इन अध्यनों के अनुसार हर रोज तहलना आंत्रिया स्तन कैंसर आदी की संभावना को कम कर सकता है यदि आप भी कैंसर जैसी गंभीर समस्या से बचना चाहते हैं तो सुबह तेज रप्तार से आधा घंटा तहलना शुरू कर सकते हैं अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करे शेयर करे और हमारा हाश्मी.com चैनल सब्सक्राइब करें हन्यवाद